दोस्तों, इंडिया में 3 जनवरी 2022 से 15 साल से लेकर के 18 साल के बच्चों को कोरोना की वैक्सीन लगना शुरू हो गई है। और दोस्तों, जिस दिन से ये वैक्सीन लगना शुरू हुई है इसकी काफ़ी अच्छी स्पीड बनी हुई है। लेकिन दोस्तों, इसी के साथ साथ जिन बच्चों को वैक्सीन लग रही है उन बच्चों में वैक्सीन लगने के बाद कुछ side effects देखे जा रहे हैं और इस वीडियो में हम उन्हीं side effects के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, पहला साइड इफेक्ट ये हो सकता है कि जहाँ पे वैक्सीन लगी है बच्चे को हाथ में, वहाँ पे उसको लाल निशान और दर्द हो सकता है। तो अकॉर्डिंग टू experts उनका ये कहना है कि जहाँ पे आपको लाल निशान है और दर्द है उसको कम करने के लिए आप ठंडा और एक नरम कपड़ा रख सकते हैं, जिससे आपको ये दर्द कम हो जाएगा। दोस्तों, वैक्सीन लगने के बाद बच्चे को दूसरी समस्या ये हो सकती है कि उसको बेहोशीपन फील हो, बेहोशी जैसा फील हो। तो इससे निपटने के लिए डॉक्टर्स का ये कहना है कि जब बच्चे को वैक्सीन लगे तो कम से कम उसको 15 मिनट बैठना चाहिए या लेटना चाहिए, उसको रेस्ट करना चाहिए 15 मिनट, ताकि उसे ये बेहोशी की प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों, covid की वैक्सीन लेने के बाद बच्चे को तीसरी शिकायत हल्के बुखार की हो सकती है। जिस दिन बच्चे ने वैक्सीन लगवाई है उस दिन या उसके अगले दिन बच्चे को हल्का बुखार आ सकता है। तो एक्सपर्ट का कहना है कि आपको इसमें घबराना नहीं है, आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए और फीवर की उससे दवा लीजिए, इससे बच्चे को आराम मिल जाएगा। दोस्तों, covid vaccine लेने के बाद बच्चे को चौथी शिकायत थकान और बदन दर्द की हो सकती है। इसमें एक्सपर्ट का कहना है कि आप बच्चे को अधिक से अधिक लिक्विड फॉर्म में चीज़ें पिलाएं, लेकिन डॉक्टर्स का ये कहना है कि जो पैकेज ड्रिंकिंग चीज़ें होती हैं वो आप बच्चे को ना दें, उसको अवॉइड करें और बच्चे को अच्छी और हेल्दी चीज़ें पिलाएं, जिससे बच्चे को इससे आराम मिल जाएगा। दोस्तों, covid vaccine लेने के बाद बच्चे को पांचवी शिकायत चक्कर आने की हो सकती है, यानी जब बच्चे ने वैक्सीन ली उसके बाद उसको चक्कर आ रहा है। इसके पीछे एक रीज़न बताया जा रहा है कि जो बच्चे खाली पेट वैक्सीन लेते हैं उसकी वजह से उनको चक्कर आ सकता है। तो एक्सपर्ट का कहना है कि जब भी आप वैक्सीन बच्चे को दिलाएं तो उससे पहले बच्चे को कुछ खिलाएं, उसको खाली पेट उसको वैक्सीन ना लगवाएं। और दोस्तों, इन side effects के अलावा अगर आपको बच्चे में covid vaccine लगवाने के बाद कोई side effects नज़र आते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करिए। और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, और अगर लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.